आज हमारे साथ अभी Chandan Munda हैं जो Class 9th के Student हैं और उनके साथ उनकी चाची हैं भवानी मुंडा, और हम इन दोनों लोगों से बात करने वाले हैं पढ़ाई को लेके और थोड़ा सा पेरेंट्स का भी क्या रोल होना चाहिए, कैसे हमें ध्यान रखना चाहिए बच्चों का, और उस दौरान अगर कुछ दिक्कतें आती है पढ़ाई को, देखिए एकेडमिक प्रॉब्लम तो teacher सॉल्व कर देते हैं, बट बच्चों के साथ केवल प्रॉब्लम जो है वो एकेडमिक ही नहीं आता है। हम लोग भी इतने दिनों से इंटरेक्ट करते हैं, देखते हैं, तो there are situation, there are time की बच्चा जो है वो एकेडमिक के अलावा बाकी चीज़ों में भी उलझ जाता है और उस वजह से उसका एकेडमिक परफॉर्मेंस खराब हो जाता है और हम फिर उसको जो भी बोल लीजिए अंडर प्रेशर आ जाता है, दिक्कत बढ़ने लगती है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हम लोग कुछ बात करने वाले हैं और हम maam से भी कुछ पूछेंगे कि आखिर क्या करा जाए, कैसे करा जाए जो बच्चों का इम्प्रूवमेंट अच्छा हो पाए, है ना। और इसी के साथ हम इस सेशन को स्टार्ट कर रहे हैं। मोस्ट welcome maam. मैं चाहूँगा कि पहले आप अपना नाम बताएं दर्शकों को।
नमस्कार, मेरा नाम भवानी मुंडा है।
maam, यहाँ आने पर Chandan को पढ़ाई करने में कुछ सहूलियत हुई है?
हाँ, थोड़ा बहुत सहूलियत तो हुई है,
आ, उनका पढ़ाई में पहले से सुधार हुआ है?
सुधार हुआ है।
घर पर पढ़ाई करते हैं यहाँ पढ़ने के बाद?
हाँ, घर पे पढ़ाई करते हैं।
अच्छी बात है maam. और आपसे एक चीज हम पूछना चाहेंगे कि आ, जो इन यहाँ का पढ़ाई है, albedo का जो पढ़ाई है, उससे आप संतुष्ट हैं?
हाँ, संतुष्ट हैं, लेकिन हम चाहते हैं कि थोड़ा सा और।
बिल्कुल, आप थोड़ा और डिटेल में बताइए आपको और हमें क्या करना चाहिए, albedo को क्या करना चाहिए कि और इनमें इम्प्रूवमेंट हो।
हम चाहते हैं कि आप जो नोट्स भेजते हैं, जैसे ऑनलाइन नोट्स भेजते हैं, हम चाहते हैं कि ऑफलाइन नोट्स भेजें।
हाँ, ऑफलाइन भी जैसे बच्चों को class में maam सारा चीज लिखाया जाता है, तो उसमें से कुछ बच्चे जो एब्सेंट हो जाते हैं, हाँ, नहीं आ पाए किसी कारण, बस कुछ बहानाबाजी भी होता है, कुछ रियल केस भी होता है, तो अगर वो नहीं आ पाते हैं तो हम इसके लिए उस नोट्स को एज ए पीडीएफ डाल देते हैं कि उनको छूटे नहीं, ठीक है ना। फिर भी ये रहता है कि जो मेरा अपना पर्सनल ओपिनियन है कि Class 10th तक बच्चों को no doubt digitally it's a good, ऐसा नहीं बोलेंगे कि वो बेकार चीज है, बट मेरा सजेशन ये है कि Student को अपना हैंड रिटन नोट्स बनाना चाहिए। उससे दो फायदे होते हैं। पहला कि हम सारी चीजों पर बहुत बारीकी से ध्यान देते हैं, एज वेल एज कि आपका राइटिंग भी बहुत मायने रखता है। Class 10th तक हमें बोर्ड एग्जाम देना होता है, सो कीप इन माइंड कि आपका भले डिजिटल सॉल्यूशन मिल जा रहा है, पीडीएफ आपको आजकल बहुत इजीली एक्सेसिबल है, या हम लोग फटाक से फोटो खींच के शेयर कर देते हैं। बट आप ध्यान रखिए कि हम अपने नोट्स को, जो class नोट्स है उसको बिल्कुल अपने हाथों से बनाएं, राइट। इस बात से आपको याद करने में भी आसानी होगी। सेकंड पॉइंट, आपका राइटिंग भी बहुत अच्छा इंप्रूव होगा और उससे रिवाइज भी हो जाता है। सो मेक श्योर कि आप अपना हैंड रिटन नोट्स पक्का बनाएं। नॉर्मली जैसे होता है कि पेरेंट्स गार्जियन ये बोलते हैं कि नहीं, बच्चों को अभी दबाव नहीं देना चाहिए, या होता है ना कि इससे प्रेशर बढ़ता है, तो आपका क्या ख्याल है कि हाँ बच्चों को थोड़ा-थोड़ा आगे का पढ़ाई या इन सब चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए या क्या है?
आगे का पढ़ाई भी करना चाहिए, थोड़ा बहुत इधर उधर की भी जानकारी होनी चाहिए।
चलिए, बहुत अच्छी बात है। Chandan, आपसे एक सवाल ये है कि आप जब पढ़ाई करते हैं, हाँ, तो आपको क्या लगता है कि मतलब जो सब्जेक्ट है वो मतलब आ, कौन सा सब्जेक्ट सबसे पहले तो आपका अच्छा है?
मेरा मैथ है।
ओके, और आप जब albedo में आए हैं, आप I hope कि क्लास 8 में आए हैं, और क्लास 8 में आने से आपका मैथ्स में इम्प्रूवमेंट रहा है, अच्छा रहा है, ओके।
हाँ।
और Class 9th में
वो भी रहा।
रहा है, मैथ्स में अच्छा इम्प्रूवमेंट रहा है। और आपका आगे क्या ख्याल है कि हमें अभी आगे का कुछ पढ़ाई करना चाहिए या उससे दबाव ज़्यादा बढ़ता है?
करना चाहिए class.
डाउट वगैरह आपका क्लियर होता है?
हाँ।
एक्स्ट्रा class आपको मतलब बुलाते हैं, उसमें आपका एक्स्ट्रा class में जो चीज़ छूटता है या ये होता है वो कवर होता है?
हाँ।
उससे आपको फ़ायदा मिलता है?
हाँ।
नहीं?
हाँ।
चलिए, बहुत अच्छी बात है। हम भी यही चाहते हैं कि जो teacher ध्यान दे रहे हैं या जो डाउट टाइमिंग में बुलाते हैं, तो जो कोई भी छूटता है या जो कुछ आपका क्या बोलते हैं नहीं समझ में आता है, तो आप ज़रूर आइए और उसको सॉर्ट आउट करिए। देखिए, पढ़ाई की समस्या जो है आ, हम लोग उसको मैग्नीफाई कर देते हैं। पढ़ाई में ऐसा कुछ भी नहीं रहता है कि मतलब हम उसको सॉर्ट आउट ना करें। अगर आपको पूरा Class 9 10 तक पूरा एक chapter भी नहीं समझ में आया तो मेरे ख्याल से वो ज़्यादा से ज़्यादा जो समस्या है आधा घंटा से लेकर 2 से 3 घंटे में सॉर्ट आउट हो सकता है। तो ये बहुत बड़ी समस्या नहीं है। हम एक दिन भी अपने कंसर्न teacher से या जो भी आपके पास अवेलेबिलिटी है, अगर आप उनसे मिल के और इन सब बातों पर अगर आप डिस्कस करते हैं तो विद इन 1 से 2 आवर आपका सॉर्ट आउट हो जाएगा, है ना। तो मेरे ख्याल से हम इन चीज़ों पर ध्यान दें, हाँ, और हम उम्मीद करते हैं कि आप फ्यूचर में बहुत अच्छा करें, है ना। All the best. Okay, okay, thank you, thank you maam.